Hello guys, welcome to AG Media News. तो गाइस आपका स्वागत है मेरी Star Wars की थर्ड वीडियो में, जिसमें कि मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा Star Wars की टाइमलाइन को, क्योंकि आप जानते हो कि Star Wars की टीवी सीरीज रिलीज हुई है लाइव एक्शन, उसके बाद मूवी रिलीज हुई है ऑफिशियली, और then वो आगे पीछे रिलीज हुई है। तो आपको अगर ये यूनिवर्स देखना है, मार्वल डीसी के अगर आप फैन हो, हॉलीवुड के फैंस हो, अगर आपने Star Wars अभी तक नहीं देखा है तो आप किस ऑर्डर में देखोगे? तो मैंने सोचा कि Star Wars का पूरा सेगा यानी कि उसकी पूरी टाइमलाइन को एक्सप्लेन करा जाए। तो गाइज आपका स्वागत है इस वीडियो में, और then मैं ये कहना चाहूँगा वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि ये वीडियो हर बार की तरह काफ़ी कमाल का है, और then मेरे चैनल को Subscribe जरूर करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और लाइक करो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Star Wars के पूरे सेगा को और उसकी टाइमलाइन को। तो सबसे पहले Star Wars के यूनिवर्स में पहली मूवी आती है, वो है एपिसोड 1, जिसका नाम है the Phantom mechanic, जो कि रिलीज हुई थी 1999 में। Then दूसरी मूवी आती है Star Wars episode 2 attack of the clones, जो कि रिलीज हुई थी 2002 में। अब उसके बाद अगली आती है टीवी सीरीज और movie Star Wars clone war, जो कि रिलीज हुई थी 2008 में। फिर उसके बाद आती है Star Wars clone war TV series, जो कि चला था 2008 से लेकर 2020 तक, जिसका फाइनल सीजन अभी तक आया है। तो गाइस ये दोनों ही देखना इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए मैंने इसे इंक्लूडिंग करा है। Then उसके बाद आ जाते हैं Star Wars episode 3 revenge of Sith, जो कि रिलीज हुआ था 2005 में। ओके गाइस, यहाँ पे थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं और आपको यहाँ पे एक पॉइंट क्लियर करता हूँ। जब एपिसोड 1, 2, 3 में हमने देखा कि Order 66 अलाउ कर दिया था, जिसमें कि सारे जेडाई मास्टर को मारने का ऑर्डर दे दिया था, तो यहीं पर ही रिवेंज ऑफ सिथ के बाद एक नई टीवी सीरीज आ रही है जिसका नाम है ओबी-वैन, जो कि डिज्नी प्लस पे लॉन्च होगी और जो कि रिलीज होगी 2021 में। अब ये TV series revenge of Sith से 8 साल बाद स्टार्ट होती है और Star Wars एपिसोड 4 के 11 साल पहले ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर आपको ये टीवी सीरीज़ के लिए वेट करना पड़ेगा 2021 तक। अब चलते हैं ब्रेक को ख़त्म करते हुए Star Wars सोलो। तो ये मूवी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है और ये ओबी-वैन के अंडर चल रही है, यानी कि ओबी-वैन की टाइमलाइन अलग है और यहाँ पर सोलो Star Wars के इवेंट होते हैं। तो यहाँ पर हमें एक नए कैरेक्टर से इंट्रोडक्शन कराया जाता है जो कि आने वाली फ्यूचर मूवी में हमें दिखाया जाता है। तो काफ़ी कमाल का है और Star Wars सीरीज़ का ये सबसे फेमस कैरेक्टर है और बहुत फनी भी। तो सोलो रिलीज हुई थी 2018 में, काफ़ी कमाल की है मूवी, देखना ज़रूर। अब उसके बाद कंटिन्यू करते हैं टाइमलाइन। सोलो के बाद एक और टीवी सीरीज आती है जो कि एक फ्यूचर में रिलीज होने वाली टीवी सीरीज है जिसका नाम है कैसियन एंडोर। ये टीवी सीरीज रिलीज होगी 2022 में।
और अब आते हैं इसके बाद एक लाइव एक्शन मूवी जिसका नाम है Star Wars रोग वन, जो कि रिलीज हुई थी 2016 में, जिसमें कि हमें कैसियन एंडोर दिखाया जाता है। और ये कैसियन एंडोर की टीवी सीरीज के 5 साल बाद मूवी स्टार्ट होती है, तो आपको ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। अब रोग वन के बाद आता है episode 4 Star Wars New Hope, जो कि कंटिन्यूस टाइमलाइन है, आपको क्लियरली समझ में आ जाएगी। न्यू होप यानी कि एक नई उम्मीद, जहां से Star Wars का युद्ध चालू होता है और तबाही तबाही होती है गैलेक्सी में, जो कि बहुत दूर लड़ाई चल रही होती है। उसके बाद आते हैं Star Wars एपिसोड 5 में, जो कि है एम्पायर स्ट्राइक बैक। तो यहाँ पर डैड वेदर बच जाता है। अब वो कैसे बचता है इसके लिए आपको पूरी मूवी देखनी पड़ेगी। Then उसके बाद अब आते हैं Star Wars एपिसोड 6। अब Star Wars जो एपिसोड 6 है वो बिल्कुल यूँ समझ लो एंडिंग आपको खुश कर देगी बहुत ही अच्छी तरीके से, जो कि रिलीज़ हुई थी 1983 में। तो मूवी काफ़ी टाइम पहले रिलीज़ हुई थी, पर आपको जब ये सारी मूवी देख लोगे पहले की टाइमलाइन के अनुसार जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको मज़ा आएगा एपिसोड 6 तक। फिर उसके बाद आ जाते हैं Star Wars एपिसोड 6 के बाद 5 साल बाद the Mandalorian. तो ये टीवी सीरीज़ अभी हाल ही में डिज्नी प्लस पर लॉन्च हुई है, जो कि रिलीज़ हुई है 2019 में। और इसका अब आ जाते हैं एपिसोड और सीज़न 2, जो कि रिलीज़ होगा अक्टूबर में इस साल 2020 में, तो ये भी आप देखना। फिर उसके बाद आ जाते हैं Star Wars episode 7 the Force Awakens. Guys real मानोगे जब आप Star Wars 4 अवेकस तक पहुंचोगे ना मैंडोलियन को देखने के बाद, तो यकीन नहीं मानोगे आप, आपको ये मूवी आपके दिल में बस जाएगी। बहुत ही कमाल का है और आपको नए VFX देख के इतना कमाल का लगेगा कि आप सोच नहीं सकते। अब चलते हैं आगे Star Wars episode 8 the last Jedi. 2017 में ये मूवी रिलीज़ हुई थी और इसकी एंडिंग ऐसी है कि आप घर बैठ के चिल्लाओगे, ये मेरा प्रॉमिस है। अब आ जाते हैं उसके बाद episode 9 the rise of Skywalker. ये मूवी रिलीज़ हुई थी 2019 में, जो कि बेहतरीन मूवी थी, पर लोगों को पसंद नहीं आई, पर मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी। और ये आज डिज्नी प्लस पे लॉन्च होने वाली है, तो देखना ज़रूर। उसके बाद आ जाते हैं अब फ्यूचर की मूवी, जो कि है Star Wars यूनिवर्स को कनेक्ट करती हुई Star Wars एपिसोड 10, जो कि रिलीज़ होगी 2022 में। फिर उसके बाद स्टार वॉर एपिसोड 11, जो कि रिलीज़ होगी 2024 में। फिर उसके बाद Star Wars एपिसोड 12, जो कि रिलीज़ होगी 2026 में। और then इसके बीच में एक और टीवी सीरीज़ को इंट्रोडक्शन करवाया जाएगा, जो कि फीमेल लीड सुपर हीरो से रिलेटिव होगी, और पर उसका कोई भी टाइमलाइन अभी तक रिवील नहीं करा है, तो मैंने वो उसको इंक्लूडिंग नहीं करा है इस यूनिवर्स में। तो गाइस ये है वो फुल डिटेल और यूनिवर्स टीवी सीरीज जो कि लिए आपके इंपॉर्टेंट है देखना। और then अगर कोई भी इसमें कुछ मिस हो गया हो जैसे कि Star Wars रेबल्स, तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने उसको इंक्लूडिंग नहीं करा है। और then अगर आपको कुछ भी समझ में नहीं आए तो 24 आवर्स मैं इंस्टाग्राम पर हूँ, आप मेरे से कभी भी पूरी लिस्ट ले सकते हो। और आपको ये पोस्टर HD में चाहिए तो आप डाउनलोड के लिए लिंक Telegram पे डाला हुआ है, आप जाके वहाँ पे ज्वाइन करो, आपको डाउनलोड मिल जाएगा ये फुल HD में। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching this video, bye.